Hello guys, welcome to two side tutorials. इस वीडियो में हम देखेंगे selection sort के बारे में। बेसिकली selection sort में दो टाइप होते हैं, तो इसे हम एक एग्जांपल की तरह से समझेंगे। एक अरे ले लेते हैं, अरे जिसमें हम फाइव एलिमेंट्स लेते हैं, twenty, ten, five, thirty five and nine. तो उसमें क्या होता है, टाइप वन में हम क्या करते हैं, बेसिकली सबसे छोटा वाला एलिमेंट जो होता है उसको चूज करके हम पहली पोजीशन पे लाते हैं। फिर बाद में सेकंड छोटा वाला, जैसे कि यहाँ पर नाइन है तो हम नाइन को चूज करेंगे और सेकंड पोजीशन पे लाएंगे। उस तरह से हम अरे को sort करते हुए जाएंगे तो हमारा अरे sort हो जाएगा ट्वेंटी और थर्टी फाइव। तो इसको हम टाइप वन कहते हैं, जिसमें हमने क्या किया, एलिमेंट को चूज किया, वो छोटा एलिमेंट था सबसे। अब टाइप टू में क्या करेंगे हम कि बड़ा वाला एलिमेंट चूज करेंगे और उसको हम एक लास्ट पोजीशन पे रखेंगे। जैसे कि यहाँ पर बड़ा वाला है थर्टी फाइव, तो उसको हम चूज करेंगे और एंड पोजीशन पे रखेंगे थर्टी फाइव को। फिर उससे छोटा लेकिन सेकेंड हाईएस्ट नंबर यहाँ पर कौन सा है कि ट्वेंटी है, तो हम उसको चूज करेंगे और सेकेंड लास्ट पोजीशन पे रखेंगे। फिर थर्ड हाईएस्ट, ऐसे करते हुए हम अरे को sort करेंगे। तो ये होते हैं बेसिकली टू टाइप्स। तो उसमें से जो है ना, मैं यहाँ पर आपको टाइप वन पढ़ाने वाला हूँ और यहाँ और उसका कोड भी बताऊंगा आपको, और आपको खुद को टाइप टू का कोड करना है। टेक एन अरे, लाइक, uh, हम ऊपर का ही अरे ले लेते हैं। यहाँ पर अरे twenty, ten, five, thirty five और नाइन, और इसको हम एक एग्जांपल की तरह से समझेंगे क्या होता है, अ, selection sort में पूरा एक एग्जांपल देखकर टाइप वन का। हाँ, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमें दो कंडीशन की जरूरत पड़ती है। एक, हमें मिनिमम इंडेक्स रखना पड़ता है, क्योंकि हम क्या करेंगे, मिनिमम एलिमेंट जो होता है उसको प-, पहली पोजीशन पर लेकर आने वाले हैं। और सेकंड में क्या है कि हम स्वैपिंग करने वाले हैं। क्या है हमने कि जो एलिमेंट ऊपर था, यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं हम कि फाइव एलिमेंट था, तो हमने क्या किया, उसको स्वैप करके यहाँ पर लेकर आने वाले। तो हमें दो कंडीशन की जरूरत है हमारे कोड में। क्या करना है, हमें मिनिमम इंडेक्स रखना है और स्वैपिंग करनी है। तो हमें दोनों का कोड भी मिल जाएगा, हम एंड में कोड प्रोवाइड कर देंगे और उसको एक्सप्लेन भी करेंगे। तो हम यहाँ पर अभी एल्गोरिदम को समझते हैं। हम क्या करेंगे, अभी स्टार्टिंग में मिनिमम इंडेक्स रखते हैं ट्वेंटी का जो है, क्योंकि अरे में क्या होता है, जीरो तो इंडेक्सिंग है, जीरो, वन, टू, थ्री और फोर। तो यहाँ पर हाईएस्ट इंडेक्स है फोर और लोएस्ट इंडेक्स है जीरो। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट इंडेक्स को ही एलिमेंट को लोएस्ट एलिमेंट समझेंगे, जीरो। तो हम चेक करेंगे क्या ट्वेंटी टेन से छोटा है, यहाँ पर कंडीशन फॉल्स हो जाती है, तो टेन, टेन छोटा है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, मिनिमम को अपडेट कर देंगे इंडेक्स को, और इंडेक्स हो जाएगा वन। फिर बाद में हम चेक करेंगे वन जो इंडेक्स है उसका एलिमेंट सेकंड इंडेक्स के एलिमेंट्स के छोटा है या बड़ा है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि सेकंड एलिमेंट भी छोटा है, तो हम क्या करेंगे, मिनिमम को अपडेट कर देंगे और सेकंड दे देंगे। फिर हम करेंगे फाइव थर्टी फाइव से बड़ा है? नहीं है, तो हमारा इंडेक्स जो है वही रहेगा। फिर हम नाइन से चेक करेंगे तो फिर हमें वही रिजल्ट मिलता है कि फाइव ही सबसे छोटा है, तो सेकंड इंडेक्स। तो हम क्या करेंगे, सेकंड इंडेक्स पे जो एलिमेंट है, मतलब फाइव, इंडेक्स टू है लेकिन एलिमेंट फाइव है, तो उसको हम स्वैप कर देंगे किसके साथ, ट्वेंटी के साथ, मतलब जीरोथ इंडेक्स वाला जो हमारा आई होता है स्टार्टिंग में, उसको इंडेक्स के साथ स्वैप कर देंगे। तो हमारा स्वैप होने के बाद अरे कैसे बन जाएगा, five, ten, twenty, thirty five and nine. तो फिर हम अभी ये एलिमेंट की जगह हमारी फिक्स हो गई, लेकिन ये एलिमेंट हमारे अभी फिक्स नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, स्टार्ट करते समय इटरेशन, अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे इटरेशन। इसमें देखेंगे हम कि सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है। जैसे कि हमने यहाँ पर एक पूरे अरे में से छोटा एलिमेंट निकाला और उसको साइड आउट कर दिया, वैसे हम इसी में से एक छोटा एलिमेंट देखेंगे। इसमें से सबसे छोटा एलिमेंट क्या है, नाइन है। तो हम क्या करेंगे, नाइन को भी अभी साइड आउट कर देंगे और बाकी के एलिमेंट एक साइड रह जाएंगे, टेन, ट्वेंटी और थर्टी फाइव। उसी तरह हम करते जाएंगे पूरा, तो हमारा क्या हो जाएगा कि एक मिनिमम एलिमेंट बाहर आते आते हमारा अरे सॉर्टेड हो जाएगा, थर्टी फाइव ऐसे पूरा। ये जो होता है ये पूरा प्रोसेस है। लेकिन हम यहाँ समझते हैं, हम अगर हमें यहाँ पर देखते हैं हम कि हमें कितना ट्रैवर्स करना पड़ा पहली के लिए, हमें मतलब पहला एलिमेंट चूज करने के लिए हमें छोटा वाला, तो हम क्या किया, पांच में से चार बार हमने कंपैरिजन हो गया, मतलब कितना, चार बार पहले एलिमेंट के लिए, दूसरे एलिमेंट के लिए कितने, तीन बार। तो उस तरह से हम कितने टाइम्स कर रहे हैं, five multiply by four times, मतलब यहाँ पर पांच एलिमेंट थे, मतलब n multiply by n minus one, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है n square, theta of n square. और हम यहाँ पर अब कोड देखेंगे हमारा कि जो हमने बनाया हुआ है पूरा कोड वो यहाँ पर है, उसे हम समझ कर लेते हैं पूरा। तो गाइज हम कोड देख रहे थे, यहाँ पर हमने क्या किया है कि हमने एक स्टैंडर्ड लाइब्रेरी अपनी इंक्लूड कर ली है, मतलब जिसमें हम पूरे एल्गोरिथम्स होते हैं, और हमने नेम स्पेस इंक्लूड किया। यहाँ पर स्वैपिंग का फंक्शन है, हमने यहाँ पर स्वैपिंग के लिए पॉइंटर यूज़ किया हुआ है। इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी, यहाँ पर हमें, हम हमारे ट्यूटोरियल में देख सकते हैं, अपने ट्यूटोरियल में क्या है यहाँ पर कि हम इंडेक्स को, इंडेक्स के अंदर जो एलिमेंट है उसको स्वैप कर रहे हैं और हमें अरे के अंदर करना है ये पूरा चीज़। तो इसके लिए हमें यहाँ पर पॉइंटर की ज़रूरत पड़ गई। और हम इसके लिए स्वैपिंग का एलिमेंट आपको पता है पूरा कोड का फंक्शन स्वैपिंग का क्या होता है, सिंपल हमने x को y से रिप्लेस कर दिया और y को टेम से, और इस तरह से हो गया। और प्रिंटिंग के लिए हमने ट्रैवर्सल यूज़ किया, बेसिक ट्रैवर्सल, जिसमें हम फॉर लूप का यूज़ कर लेते हैं और ट्रैवर्सिंग हो गया अरे प्रिंट करने के लिए।
हम क्या करते हैं, जब भी भी अपने को कोडिंग राउंड होता है या कंपनी का राउंड होता है, उस टाइम पे क्या करते हैं कि बेसिकली ये स्ट्रक्चर नीचे वाला दिया रहता है हमें ड्राइवर कोड, और हमें करना होता है सिर्फ एक selection sort का जो फंक्शन है वो लिखना होता है। तो उस टाइम पे हमें ये बहुत ज़रूरी पड़ता है कि हम ये तो कर देंगे, लेकिन स्वैपिंग के लिए भी हमें अपना खुद का लिखना पड़ता है ऊपर का ये पार्ट। तो इसके लिए इसे एक, एक बार ध्यान में रखना, क्योंकि पॉइंटर्स के साथ स्वैपिंग करना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर। हाँ, यहाँ पर हमने ये भी ले लिया कि ये एक इंट मीन ले लिया। इसमें क्या करेंगे हम, मिनिमम इंडेक्स स्टोर कर रहे हैं, जैसे कि हमने पहले बताया था। और हमने क्या किया, फर्स्ट इंडेक्स, मतलब यहाँ पर क्या किया हमने कि फर्स्ट इंडेक्स जो था आई, उससे स्टार्ट कर दिया मीन को। मैंने डिसाइड किया कि पहला एलिमेंट जो होगा उसे हम मिनिमम मान लेते हैं, और उसके साथ हम कंपैरिजन करते गए यहाँ पर कंपैरिजन इफ लूप में। अगर हम अरे ऑफ जे, मतलब जो जेथ एलिमेंट जो है अरे का, अगर वो छोटा है तो हम मीन को रिप्लेस कर देंगे इंडेक्स को जे के साथ, और देखेंगे कि ये पूरा होता है या नहीं कंप्लीट। और उसके बाद में अगर हमारे पास मिल जाता है एट द एंड, ये लूप एंड होने के बाद में हमें सबसे मिनिमम वाला मिलेगा मीन, जो कि जे है, जे का है, तो फिर हम उसको रिप्लेस कर देंगे आई के साथ। क्योंकि क्या है, आई क्या होता है, जैसे कि स्टार्टिंग में हमने क्या किया था यहाँ पर हमारे कोड में कि 20 जो है फर्स्ट एलिमेंट पे था, हमने क्या किया 5 को 20 के साथ रिप्लेस किया और 20 यहाँ पर चला गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो वैसे ही तो 5 साइड आउट हो गया और स्टार्टिंग कहाँ से हो गया, 10 से। तो वैसे ही हमारा जब फॉर लूप स्टार्ट होता है तो जीरोथ इंडेक्स के साथ स्टार्ट होगा, लेकिन जब 1 पे जाएगा नेक्स्ट इटरेशन में तो हमारा मीन कौन सा होगा, 1 वाला होगा। तो हम उस तरह से हम आगे आगे चलते जाएंगे, जिससे हमें एक एलिमेंट को हम साइड आउट साइड आउट करते जाएंगे और, और एट द एंड हमारा पूरा अरे सॉर्टेड हो जाएगा और उसको हम स्वैप भी करते रहेंगे यहाँ पर स्वैप के फंक्शन से। तो हम इसे रन करके देख लेते हैं, एग्जीक्यूट करके एक बार कि कैसे आता है फंक्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम हमारा क्या हो गया, पहले हमने अरे था 7 22 15 10 9, तो हमने क्या किया, 7 तो पहले से बेसिकली सबसे छोटा एलिमेंट है तो उसमें कोई जरूरत नहीं पड़ गई। तो हमने क्या किया, बाद में सेकंड इटरेशन में हमारा 9 सेकंड पोजीशन पे आ गया जो सबसे छोटा वाला था, तो फिर सेकंड छोटा वाला, थर्ड छोटा वाला था 10, तो उसको थर्ड इटरेशन में यहाँ पर आ गया। फोर्थ छोटा वाला है 15, तो वो यहाँ पर आगे से पहले से सॉर्टेड हो चुका है, तो इसलिए उन उसने यहीं से सॉर्ट आउट कर दिया।
No fear, I'm standing right here, eyes clear with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now. As the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now?